चलिए, किसी की फरमाइश आई है कि round needle में, यानी कि जो ये round Needles होती है, सर्कुलर round needle, इसमें किस तरीके से हम बनाएं या शुरू करें, शुरुआत करें कैसे, क्योंकि देखिए बहुत आसान होता है इन round Needles में बनाना। आप टॉप डाउन तो सारे round Needles में बनाएंगे, बहुत आसानी से बन जाता है। एक तो फंदे बाहर नहीं निकलते हैं और आपको चार या पांच सलाइयों को चलाना नहीं पड़ता है। अब देखिए, किसी ने मुझे बोला कि बहुत लंबी होती है यहाँ की round Needles जो इंडियन में हम लेते हैं, आप ये देखेंगे पोनी की है, ये लंबी है ऑब्वियसली, लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ छोटी भी मिलती हैं। आप ये देखेंगे ये 40 सेंटीमीटर की है, 40, 60, 80, 100, 120, जितने सेंटीमीटर आप चाहें उतने सेंटीमीटर आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। ये पोनी की है। अब जितने भी फंदे होंगे आप इसे यूज़ कैसे करेंगे। अब आप ये देखिए, मैंने वैसे फंदे डाल रखे हैं, लेकिन स्टिल मैं आपको इसमें दिखा देती हूँ कि फंदे कैसे डालने हैं। नॉर्मल फंदे डलते हैं वैसे तो। अब आपने कोई भी धागा ले लिया, फंदे आपने जो भी आप करते हैं, जितने भी आप जिस तरीके से ऐसे डबल करते हैं वो कीजिएगा, और जिस जैसे फंदे डालते हैं ऐसे करके इस तरीके से ही डालना है। देखिए ये डाला आपने, अब मैंने ऐसे लिया। अब ये अपना अपना तरीका है फंदे डालने का। ऐसे मैं काफ़ी अलग-अलग तरीक़ों से फंदे डालती हूँ। ऑलरेडी मेरे चैनल पे मैंने बताया हुआ है कि कैसे कैसे मैं फंदे डालती हूँ। ये देखिएगा इस तरीके से आपने ये सारे फंदे जितने भी आपको चाहिए होंगे उतने ही डालने हैं। अब एक चीज़ और बता दूँ, ये Circular Needle में जिस तरीके से हमारे नॉर्मल नीडल जो होती हैं, ये वाली, ये सारे नंबर्स की आती हैं, उसी तरीके से इसमें भी ऑलमोस्ट सारे नंबर्स आते हैं। 10 नंबर, 9 नंबर, 8 नंबर, 7 नंबर, 6 नंबर, जितने नंबर आपको चाहिए इसमें सर्कुलर में भी वो आते हैं। अब देखिए इस तरीके से जब आपने ऐसे करके नॉर्मल जैसे फंदे डाल रहे हैं, सारे फंदे जितने आपको चाहिए होंगे उतने डाल दिए। देखिए ये डाले आपने, नॉर्मल फंदे हैं। अब ये छोटी है, अगर मेरे को 100 फंदे डालने या 120 डालने होते हैं तो मैं छोटी लेती हूँ जनरली। अब यहाँ पे देखिएगा ये लिया है मैंने, इसमें जो है मैंने 100 फंदे डाले हैं। ये देखिए नॉर्मल जैसे मैंने किया है, इसमें जो है थोड़े से अलग तरीके से डाले, बट जब आप नॉर्मल फंदे डाल लेंगे तो उसके बाद आपने इसे राउंड कैसे करना है, इसे यूज़ कैसे करना है। देखिए ये है, ये मेरी जो है आपकी 40 सेंटीमीटर वाली है। इसके बाद इसमें बड़ी भी आपको दिखा दूंगी कि अगर आपने बड़े में चलाना होगा तो किस तरीके से चलाएंगे। फिलहाल देखिएगा ये जो डाले हैं फंदे, आप ये देखेंगे ये फंदे ऐसे हैं, ये साइड उल्टी है, ये देखिए, और ये साइड सीधी है, जहाँ पे मैंने फंदे डाले हैं। ये इस तरीके से यहाँ से फंदे डाले हैं। इसमें कैसे डाले ये मैं थोड़ा सा आपको दिखा देती हूँ, वैसे मेरे चैनल पे है। ये है, ऐसे किया आपने, ये एक फंदा और फिर नीचे से लिया और ये दो फंदे इसमें मैंने ऐसे डाले हैं, पर आप नॉर्मल फंदे डालिएगा और 100 फंदे इसमें मैंने डाले हैं। तो ये तो मैं उतार देती हूँ क्योंकि मुझे ये फंदे नहीं चाहिए, मैं ऑलरेडी 100 फंदे इसमें डाल चुकी हूँ।
ये देखिएगा, ये हो गया। अब आपने करना क्या है, जब आपने फंदे डाल लिए तो आपने ये देखना है कि ये सीधा तरफ कहाँ पे है, ये उल्टी तरफ है, ये सीधी है, ये देखिएगा ये सीधी है, ये देखिए, और ये उल्टी है। तो आपने इसे सारे पूरे साइड को, जो ये ऊपर का साइड है ये पूरा सीधा होना चाहिए। अगर ये एक साइड सीधा और आपने एक साइड ऐसे उल्टे में कर दिया तो ये ट्विस्ट हो जाएगा, वैसा नहीं करना है। आपने इसे ऐसे नीचे रख के देख सकते हैं आप कि ये सीधा देखेंगे आप, ये देखिए ये फंदे, ये देखिए ये जो फंदे हैं ये ऐसे सीधे होने चाहिए इस तरीके से। नीचे रख के कीजिएगा अगर आपको हाथ में नहीं होता है। अब आपने ऐसे पकड़ना है, ध्यान से देखिए ऐसे पकड़ना है। अब यहाँ पे हम एक फंदा एक्स्ट्रा डालूंगी क्योंकि मुझे लॉक करना होता है, जनरली हम लॉक करते हैं। तो एक फंदा मैंने ऐसे नॉर्मल एक्स्ट्रा डाला, देखिए ये डाला। अब ये पूरी लाइन सीधी है। अब मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा आपने हल्का सा ऐसे लेना है इसे, ये देखिए ये लिया। अब ये वाला फंदा, ये वाला जो ये फंदा है ये मैं इस पे लूँगी ऐसे, और इस वाले फंदे को इस पे से उतार दूंगी, हल्का सा खींचेगा और इस पे से ये फंदा ऐसे उतार दीजिएगा और इसे वापस लीजिएगा, और इस वाले धागे को आप खींच लीजिए। तो देखिएगा ये यहाँ पे, ये यहाँ पे जो है देखेंगे आप ऐसे लॉक हो गया इस तरीके से। अब हमने यहाँ से बनाना शुरू करना है। इसको तो आप बैक कीजिएगा ताकि ये नीचे की तरफ आए। यहाँ से आपने नॉर्मल जैसे हम बनाते हैं उस तरीके से बनाना शुरू करना है। तो मैंने जो है इसमें सीधा सीधा बनाना है, मैं इसमें जो बेसिकली जो चीज़ बना रही हूँ उसे मैंने सीधा सीधा करना है। अब राउंड कैसे करेंगे, आप चाहे अगर बॉर्डर बनाना एक सीधे एक उल्टे का वो भी इसमें कर सकते हैं। ये आपने फ़िलहाल ऐसे टाइट किया, अब यहीं से मैं शुरू करूँगी, देखिएगा ऐसे, ये ये देखिए बहुत आसानी से बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं होते हैं। देखिए ये करते हुए जाएंगे ऐसे ऐसे, और इसे पीछे खिसकाते हुए जाएंगे। ये पीछे खिसकाया और यहाँ से आपने ऐसे करते हुए इधर खिसकाया, ये देखिए ये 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 लिया, फिर वही ऐसे एक या फंदे बनाते हुए गए, ये पीछे खिसकाते हुए गए और फिर ऐसे लिया इस तरीके से और फिर ऐसे लिया। बहुत आसान है करना। ये देखिए ये ये अब मैं क्योंकि मुझे सीधे सीधे का बॉर्डर चाहिए तो इसलिए मैं यहाँ पे सीधा सीधा ही बना रही हूँ, पर आप एक सीधा एक उल्टा कर सकते हैं। जस्ट आपने इसको ऐसे खिसकाना है और यहाँ पे एक मार्क ज़रूर लगा लीजिएगा स्टार्टिंग पॉइंट का मार्क, ताकि आपको पता चले कि ये हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है। वैसे ये धागा हमारा स्टार्टिंग पॉइंट ही होता है, तो ज़रूरी नहीं है अगर आप ना भी लगाए तो। अब आपने पूरी लाइन ऐसे सीधी सीधी करती हुई करते हुए जो है जानी है। ये देखिएगा, अब इससे आप कुछ भी बना सकते हैं। आप चाहे पर्स जो मैंने बताया है वो बना सकते हैं, जो भी मैंने काफ़ी चीज़ें बताई है। स्टार्ट कैसे करना है वो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि काफ़ी फरमाइश आ रही थी कि Circular Needle को यूज़ कैसे किया जाता है, समझ नहीं आता है। तो देखिएगा, मेरे को लगता है कि यहाँ पे बहुत आसानी से मैं समझा पा रही हूँ कि आई होप कि किस तरीके से बनाया जाए। इससे आप क्या होता है कि बहुत ज़्यादा फंदे जब हम फंदे बढ़ाते भी हैं तो वो निकलते नहीं हैं, इसी में रहते हैं। तो देखिएगा, ये देखिए कितनी आसानी से बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं होती है। जस्ट आपने ये ऐसे पीछे करते हुए जाना है थोड़े चार पांच फंदों के बाद इस तरीके से, और ये ऐसे आगे करते जाना है। ये देखिए, ये किया ऐसे। चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.